Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ गाइस। देखिए आज मेरा बाल कितना अच्छा लग रहा है, लग रहा है ना मस्त। तो ये पहले मस्त नहीं था, बहुत रफ था बाल और ड्राई था, बिल्कुल भी वाटरी नहीं था बाल, इतना सिल्क स्मूथ नहीं था। तो इसके लिए मैंने केयर किया। देखो बिजी लाइफ में या कोरोना के टाइम में हम सैलून नहीं जा सकते, या सैलून में जाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है सैलून में। अगर एक टाइम हेयर स्पा करवाने जाएंगे तो हज़ार से बारह सौ रुपया लग जाता है। ये देखिएगा इस मेरे पहले का बाल कि कितना रफ़ है और कितना ड्राई है, बेजान बाल है। तो उसके लिए हम घर बैठे किस तरीके से बालों को चमकदार और सुंदर स्मूदी बना सकते हैं। अगर हमें ब्यूटी पार्लर जैसे रिजल्ट चाहिए, इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए कि बाल बिल्कुल सिल्की स्मूथ हो जाए, शाइनी हो जाए, तो उसके लिए हमें लेना होगा loreal hair spa. गाइस ये काफ़ी अच्छे हेयर स्पा है। ये डीप नरिशिंग बालों को करता है और बालों जो ड्राई हो जाता है बालों को, उसको फ्रीजी जो फ्रीज हो जाता है, फ्रीजी आउट करता है, उसको ड्राई से वाटरी बनाता है। और गाइस इसका रेट है छः सौ तीस रुपये और इसका क्वांटिटी है फोर नाइन्टी ग्राम और 2021 का इसका मैन्युफैक्चरिंग डेट है और एक्सपायरी है 2024 तक। मेरे पास काफ़ी टाइम होगा गाइस इसको ख़त्म करने में। तो गाइस मैंने यहाँ पे ले लिया दो से ढाई चम्मच, मुझे अभी दो चम्मच मैंने पहले ले लिया है और अगर मुझे चाहिए होगा तो मैं बाद में और ले लूँगी। दो चम्मच लेने के बाद गाइस कॉम करना है आपके बालों को अच्छे से, बिल्कुल भी जो सुलझे बाल उलझ रखे हैं ना उसको सुलझाना है। और बालों को कॉम करने के साथ साथ आपको बालों को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेना है, बालों को हिस्से में बांट लेना है। ये देखिए गाइस कुछ इस तरीके से कॉम कर लीजिए आप। बाल देखिए मेरा कितना रफ हो रखा है, ड्राई बेजान बाल हो रखा है, तो इसको जान दे देगा ये क्रीम। अरे काफ़ी अच्छा क्रीम है गाइस, ट्रस्ट मी, आप इसको आराम से लगा सकते हो। और ये जो मेरा क्वांटिटी है ना चार सौ नब्बे ग्राम, तो ये मेरे लेंथ के बालों की लेंथ के हिसाब से आठ से नौ बार चल जाता है। और अगर हम पार्लर जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है, टाइम भी वेस्ट होता है। तो हम घर पर रिलैक्स के साथ में और इसको हम आराम से कर सकते हैं। बालों को दो हिस्सों में डिवाइड कर लीजिए गाइस। और उसके बाद आपको क्रीम लेना है और क्रीम थोड़े थोड़े लेना है, एक बार में सारा नहीं लेना, थोड़े थोड़े उंगलियों में ले करके ना पूरे बालों में लगा लेना है। लेंथ स्कैल्प से शुरू करके लेंथ तक आना है। तो मैंने इसको एक पार्टीशन के जो मैंने दो हिस्सों में बट, बटाया था ना बालों को, दो पार्टीशन किया था, बांटा था, तो उसको मैं और छोटे छोटे हिस्सों में और पार्टीशन डाल रही हूँ और पार्टीशन के ऊपर से मैं इसको लगा रही हूँ। ऊपर से नीचे की तरह हल्के हाथों से खींचना है। और देखिए गाइस एक, एक पार्टीशन मेरा कंप्लीट हो चुका है, अब दूसरे में लगा रही हूँ। तो अच्छे से लगाना गाइस। अगर आपके घर में कोई हेल्पर है, मम्मी, दीदी, बहन जो भी है, भाभी है, तो आप उनकी हेल्प से भी कर सकते हो कि आपकी हेल्प कर दे बालों में। और देखिए जो मसाज करना है अपने हाथों से ज़्यादा किसी और के हाथ में ज़्यादा मज़ा आता है। अगर आपके घर में कोई है तो आप उनसे हेल्प लेकर के मसाज भी आराम से कर सकते हो। अब मसाज आप देख लीजिएगा स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है। और मसाज इसमें बहुत ज़रूरी है गाइस, मसाज जब तक नहीं करोगे तो इसमें ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा, ब्लड सर्कुलेशन तेज़ होगा, उससे क्या होगा आपके बाल झड़ना भी कम होंगे और बाल ड्राइनेस भी बहुत ज़्यादा कम हो जाएंगे। ठीक है गाइस, अच्छे से लगा लेना है। तो मेरा दो चम्मच पूरे बालों में नहीं हुआ था, तो मैंने आधा चम्मच और ले लिया था कि मेरा पूरा टोटल बालों में लग जाए। तो गाइस ये काफ़ी अच्छा क्रीम है, आप ट्राई करना ज़रूर। ट्राई करके मुझे कमेंट करना कि कैसे लगा ये क्रीम आपको। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, ऐसे मज़ेदार वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास मिलते जाएंगे। गाइस अगर आपको डीआईवाई चाहिए इसका होम रेमेडी कि हम बालों को किस तरीके से सॉफ्ट सिल्की रख सकें, तो आप मुझे कमेंट करना, मैं उसका भी प्रोवाइड कर दूँगी वीडियो। ये देखिए इस डीआईवाई भी काफ़ी अच्छा होता है, बट उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। जैसे क्रीम होता है, हमें क्रीम लाओ और बालों में लगाओ, बस ख़त्म। उसके आगे का थोड़ा बहुत जो प्रोसीजर है वो करना रहेगा। लेकिन जो घर पर डीआईवाई होता है उसके लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, हम बहुत सारे सामान इकट्ठा कर, इकट्ठा करना पड़ता है और उसके बाद हम उसको डीआईवाई का क्रीम बना सकते हैं बालों के लिए। देखिए गाइस मसाज करना है, मसाज बहुत अच्छा होता है। इस क्रीम के साथ में मसाज करोगे हाथ बिल्कुल भी वो नहीं होगा ड्राई ड्राई, बहुत ज़्यादा हाथ भी, बहुत उंगलियाँ जो है ना वो बहुत ज़्यादा सिल्की हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। तो उससे क्या होगा ना, बालों में अच्छे से मसाज भी कर सकते हो, हाथ तेज़ी से चलेगा। तो ऐसे इससे हाथ तेज़ी से चलाना है, बिल्कुल रुकना नहीं है, मसाज अच्छे से करना है। उसके बाद आपको क्या कर लेना है, कोई गीले टावल से उसको हॉट पानी में टावल गीला कर लिया और उसमें पानी निचोड़ के, और उस टाइम मेरे नाक में खुजली हो रहा था गाइस, तो टावल को गीला करना है। उसके बाद टावल के अंदर से एक्सेस वाटर को निकाल देना है। ये देखिए गाइस, अभी देखिए मेरा बाल बिल्कुल भी उलझ नहीं रखा है, उंगलियों से आसानी से छूट रहा है। इस क्रीम लगाने के बाद में बहुत ज़्यादा सिल्की हो गया बाल, और धुलने के बाद और ज़्यादा सिल्की हो जाएगा। तो गाइस टावल से क्या करना है, आपके बालों को, बालों में स्टीम देना है। उससे पहले मैं क्या करूँगी, मसाज कंप्लीट होने के बाद बालों को इकट्ठे बांध लूँगी। सो गाइस अब मसाज स्टेप देख लीजिए किस तरीके से मैं मसाज कर रही हूँ, उसके बाद मैं आपसे बात करूँगी आगे के प्रोसेस के लिए। मसाज कंप्लीट हो चुका है, पूरे बालों को इकट्ठे टाई कर लेना है और उसके बाद एक पिन से उसको सिक्योर कर लेना है कि ये खुल ना जाए। उससे पहले मैंने गर्म पानी बना लिया था और उसमें मैंने डाल दिया टावल या दुपट्टा, जो भी आपके पास हो ना, टावल दुपट्टा, मोटा दुपट्टा होना चाहिए, पतला नहीं कि ये ज़्यादा देर तक ना हॉट रहे टावल। तो ये वाला टावल लेना और पानी को अच्छे से निचोड़ लेना, एक्सेस वाटर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका स्कैल्प पे जाएगा और स्कैल्प जल सकता है। तो पानी को अच्छे से निचोड़ लेना है और उतना गर्म रखना है जो आप हाथ से निचोड़ सको और आपके बाल झेल सके उसके हिसाब से। अब टावल को ना अच्छे से बालों में लगा लेना है, बांध लेना है चारों तरफ से। देखिए इस कुछ इस तरीके से, और इसको छोड़ देना है 10 से 15 मिनट के लिए और पूरा स्टीम हो जाना उसके बाद इसको आपको निकाल लेना है बालों को। और 10-15 मिनट में कंप्लीट हो चुका है गाइस। अब देखिए बालों को, अब बाल देखिए मेरा, मैंने टाई खोल भी लिया है और बाल देखिए कितना ज़्यादा अभी से ही कितने ज़्यादा वाटरी और सिल्की लग रहे हैं ना, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और चलिए गाइस इसको वॉश करके फिर मैं आपसे मिलती हूँ। देखिए गाइस मैंने बालों को धुल लिया और बाल देखिए कितने ज़्यादा सिल्की हो रखा है, सॉफ्ट हो रखा है। मुझे तो काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहा है गाइस। गाइस जो मैंने आज मेकअप लुक क्रिएट किया है, अगर आपको मेकअप लुक में मैंने वीडियो बना लिया है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में उस मेकअप लुक का वीडियो अपलोड करूंगी, तो ज़रूर देखना ये मेकअप आपको कैसे लगा। ये डेली बेसिस वाला मेकअप है गाइस, डे के लिए है, काफ़ी अच्छा है, नेचुरल है और काफ़ी प्यारा मेकअप है। अब मेरे बाल देखिए बहुत अच्छा लग रहा है ना, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है। कमेंट करना कैसे लगा।